Hi friends, welcome to Everstudy Classes. तो my dear friends, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारी 5 मिनट सीरीज में। और आज जो topic हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं वो जुड़ा है UGC NET Paper 1 Environment से। Topic का नाम है वर्ल्ड अर्थ डे 2020। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले एक बार जल्दी से आपको हमारे कोर्सेज के बारे में बता देते हैं। तो फ्रेंड्स, पेपर 2 कॉमर्स और मैनेजमेंट के लिए हमारे पास फ्री स्नैपशॉट नोट्स अवेलेबल हैं, unit wise previous year papers available हैं, टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, प्रैक्टिकल यूनिट्स का अलग से वीडियो कोर्स अवेलेबल है, सारी यूनिट्स का फुल वीडियो कोर्स अवेलेबल है और इन सभी कोर्सेज का एक कंप्लीट कॉम्बो भी अवेलेबल है। और पेपर 1 जो कि जनरल पेपर है उसका भी मिनी कॉम्बो पैक जो है वो आप हमारी वेबसाइट www.everstudy.co.in से अवेल कर सकते हैं। तो my dear friends, अगर हम बात करें वर्ल्ड अर्थ डे की, तो वर्ल्ड अर्थ डे एक एनुअल इवेंट है जिसे हम अप्रैल 22, 1970 से सेलिब्रेट करते आ रहे हैं। तो बहुत पहले से इस डे को हम सेलिब्रेट करते आ रहे हैं और बताया गया कि इस दिन 1970 के अंदर काफी सारे जो लोग थे न्यूयॉर्क के अंदर अपनी स्ट्रीट्स पर आ गए और उन्होंने कहा कि एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन के लिए हमें बहुत स्ट्रांग लॉज बनाने की जरूरत है, बहुत स्ट्रिंजेंट कानून हमें बनाने की जरूरत है। वर्ल्ड अर्थ डे आज की डेट में अर्थ डे नेटवर्क जो है वो इसे कोऑर्डिनेट करता है ग्लोबल लेवल पे और मोर देन 190 कंट्रीज जो हमारी वर्ल्ड की हैं वो इसे सेलिब्रेट करती हैं। और world earth day 2020 marks the 50th anniversary of this day. तो 1970 में स्टार्ट हुआ था, तो 2020 के अंदर इसे my dear friends 50 साल पूरे हो गए हैं। World Earth Day 2020 will be celebrated all over the world to spread awareness for Earth's well-being and to encourage people to support environmental protection. तो आपको ध्यान में रखना है कि इसे अप्रैल 1970 से मना रहे हैं और 22 अप्रैल को ये मनाया जाता है। इस साल थी इसकी 50th anniversary. चलिए, तो my dear friends, अगर बात करें इसकी सिग्निफिकेंस की, तो वर्ल्ड अर्थ डे हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस दिन हम जो है लोगों को मोटिवेट करते हैं, एंकरेज करते हैं, अवेयर करते हैं कि उन्हें एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन के लिए ढेर सारे जो स्टेप्स हैं वो लेने हैं और साथ ही साथ उन्हें शुक्रिया भी करना है, उन्हें thank you भी करना है अपनी मदर अर्थ का, जिन्होंने उन्हें इतने सारे रिसोर्सेज और इतना रिच एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया है। और साथ ही साथ ये दिन हमारे लिए एक मौका भी है कि हम अपनी प्लैनेट की कंडीशन को एनालाइज करें, देखें कि कहां हम अर्थ को नुकसान पहुंचा रहे हैं और क्या-क्या चीजें हमें करने की जरूरत है ताकि हम क्लाइमेट चेंज जो है उसे कहीं ना कहीं रोक सकें। It is also a reminder that clean air, flourishing forest and water are crucial for life on earth.
चलिए जी, तो माय डियर फ्रेंड्स, अगर बात करें वर्ल्ड अर्थ डे 2020 की, तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट इससे रिलेटेड जो कि हमें ध्यान में रखना है एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से, ये है कि इसकी थीम क्या है। तो माय डियर फ्रेंड्स, इसकी थीम है क्लाइमेट एक्शन। इसकी थीम है क्लाइमेट एक्शन। जी आपको याद रखना है आने वाले एग्जाम के लिए। हर साल ये थीम डिफरेंट होती है और इस साल की थीम इस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो हम सभी जानते हैं कि इस साल लॉकडाउन चल रहा है और कोरोना वायरस के कारण सभी अपने घरों में ही है, तो वर्ल्ड अर्थ डे को भी डिजिटली मनाने की बात की गई है। इसे भी डिजिटली सेलिब्रेट किया जाएगा। आप जो है इनकी वेबसाइट के ऊपर जाइए और वहां पे आप जो है इस पर डिजिटली सेलिब्रेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको 24 आवर्स ऑफ एक्शन का भी कॉलम मिलेगा, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। हर घंटे आपको कोई नया एक्शन जहां पे करने की बात की जाएगी कि आपको ये कदम उठाना है अपनी अर्थ की प्रोटेक्शन के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके लिए एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए और अपने आंसर्स हमें कमेंट्स के थ्रू बताइए। हमें इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का। तो thank you friends for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे जरूर से लाइक करना, हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लेना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। तो आपकी कोई क्वेरी है आप हमें मेल कर सकते हैं, हमें अपडेट्स के लिए फेसबुक और टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, और अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो व्हाट्सएप या फिर कॉल भी कर सकते हैं, ये नंबर आपको यहाँ पे दिया है। और साथ ही साथ जो हमारी फ्री लर्निंग ऐप है Everstudy Classes की एंड्रॉइड ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल फोन्स पे, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और बाकी सभी डिटेल्स के लिए आप हमारी जो वेबसाइट है www.everstudy.co.in वहां भी विजिट कर सकते हैं। Thank you, take care.